आप सब ब्लॉग की शुरुआत करते हैं यहां के मौसम के साथ तो मौसम देखिए आप यू देखिए अभी सामने ना मलब धुनला धुनला सा नजर आ रहा है लग रहा है कि बारिश या फिर तुफान इस तरह से कुछ तो होने वाला है तो देखते हैं क्या होता है क्या नही लेकिन बारिश नि और जब बारिश नि वत्ती तो फिर काफी जादा गर्मी जासा फिल होता है आज जो है बारिश का मौसम बना हुआ है देखते हैं मैं यहां पर दिखाती हूँ यह वाली चादर जिसे अबी मैं अपने इस बैड ने वाली हूँ JUST LOOK के साथ देखिए पहले तो आपको मैं दिखाऊं कि इस तरह की पैकेजिंग में यह आपको रिसीव हुई है और यह रही हमारी चब्दर जिसे बिछा करके मैं आपको अच्छी से दिखाऊंगी कि कैसे बिछाने के बाद यह नजर आने वाली है इसके साथ ही आपको यहां पे दो प्यारे से कुशन्स पी मिल जाते हैं और साथ ही साथ यहां पे हैं बहुत ही खुबसूरत से आपके पिलो कबर को भी पिलो के ऊपर लगा करते हूं आपको दिखाती हूं बिछा करके दिखाती हूं कि कैसी नजर आती है चलिए पहले बिछा लेती हूं फिर आपको तो जो यह हमारा मैट्रेस है यह 8 इंचिज है किंग साइज मैट्रेस आप देखिए कि भिछा करके यह चादर किस तरह से नजर आ रही है बकी कुशन्स जो पिलो कबर आपका पूरा बैंट जो है कंपलीट हो चुका है बकी इस चदर को अगर आप भी अगर पको पसंद आती ह है वाइक करना चाहते हैं बकी यही नहीं जो भी मैं आगे आपको दिखाने वाली हूं कलेक्शन तो उसको आप मेरा लिंक के थू जो की डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा वहां से आप इसे डारेक्ली पर्चेस कर सकते हैं तो इस तरीके कि यह चदर है बकी कलर सब्सक्रिप्शन बात करें कपड़े की क्वालीटी की तो कपड़े की क्वालीटी भी बहुत ही जाधा बढ़िया है यह देखिए आपको आप जाहा है यह दिखा रही हूं इस तरह की पैकेजिंग में यह है और वैसे ही दो यहां पे आपको कुशन्स मिल रहे हैं एंड साथ ही आपके ये रहे दो पिलो कावर जो की देखे काफी ऐसा लग रहा है जैसे एंब्रोडरी कर रखी है उस तरीके का है कॉलिटी वाइस ये जो चदरे हैं जो उपर मैंने बिचाई थी अपने रूम में वो भी और ये भी बिल्कुछ सेम टू सेम है और बहुत बैस्ट क्वालिटी है तो ये रिखे और चदर की बात करें तो ये रिखे इस तरह की है कलर थोड़ा सा डिफरेंट है उस वाले रूम के जो चदर थी उसके comparison में यहां पर मैं आपको quality दिखाऊं तो देखे थोड़ा सा आगे से आपको दिखाती हूं ये रिखे जो कपड़े की quality है बहुत ही बहतरीन है और अभी कुल एकदम पका जैसे होता है ना कि cotton की चदरें एक-दो बार धूलने के बाद उसका कपड़ा है एक-दम soft हो जाता है और फट जाता है थोड़ा सा भी अगर आप बच्चे जैसे पाउं फसाए तो फट जाता है वैसा नहीं है काफी पका quality wise अच्छी जो है ये चदर नजर आ रही है वाकि भी दिखा करके अभी दिखाती हूं आपको एक बार कैसी नजर आएगी जैसा ही आप देख रहे हो कुशन साथ में तीलो कवर बहुत बेसिक की है बाकि रही बात प्राइश तो प्रैस्य श्कें साइड में लगा रखूंगी जो भी चदरे में आपको पर इखा रही हूं सब के prais आपको screen पर मिल जाएंगी वहां से आप दियो है देख सकते हैं चैक आउट कर सकते हैं और पर्चेज लिंक नीचे है तो वहां पर डार्ट ली जा करके आप पर्चेज कर सकते हैं अपनी सुविदा के अकॉर्डिंग जो भी आपको अच्छी लग रही है तो इस तरीके से यह रिखे यहां पर भीछा करके बहुत ही अच्छी जो है चदर आपको नजर आ रही है वागि फूल साइज की है साइडल से आप देखी रहे होंगे कि ऐसा नहीं है कि बहुती बड़ी मिल्कुल एकदम फूल साइज की है आप यह बैड देखी रहों किंग साइज का यह बैड है और इस पे उच्छी स्थरह की फिर यह नजर आ है इसके बार चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट चदर की तरफ जो मैं आपको दिखाने वाली हूं तो यह देखे अगें कलर जो है कलर कंबिनेशन बहुत ही प्यारा है इसका आपको हर तरह के कलर इसमें नजर आने वाले हैं और चलिए बहुत जादा न बोलते हुए मैं इसको आपको बिखा करके दिखाती हूं बाकि कॉलिटी सेम सारी चदरों की बहुत बेस्ट कॉलिटी है और इसके साथ आपको यहां पर दो पिलो कवर भी मिल रहे हैं अभी आप देख सकते हैं बिखाने के बार चब्दर की इस तरह की नजर आ रही है मल्टी कलर में है और कुछ जिस तरह की फिर यह नजर आएगी कॉलिटी बहुत अच्छी है कॉटन की बैक्सीट से इसका जो प्राइज है वह 499 है और अगर आप आज मेरा लिंक के थ्रू इसे परचेस करते हो तो यह आपको मिलेगा 459 पे मतलब फाइदे का सौदा है और एक और बात बताओं आपको तो आप इसे वर्टसेप के थ्रू भी परचेस कर सकते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में ही है उसी के थ्रू आपको जाना है और वर्टसेप से अगर आप परचेस करते हो तो एक बेनिफिट आपके लिए यह है कि अगर आपको प्राइट पसंद नहीं आ रहा है या फिर करने की सोच रहे है किचन मेशों के लिए कुछ सामान लेने की सोच रहे है तो आपको यहां पर की रिलेचिड हर वो चीज़ें मिल जाती है और वह भी ढसीडेवल दिखाती हूं आपको यह चोथी चदर गेकिल v6 kg कपड के हैं और 두र जó है इस तरह की color combination कुछ ऐसा है, थोड़ा dark इसका color है, dark blue color जो की बहुत ही प्यारा लगता है चद्रों में, अगेन इसके साथ भी आपको pillow cover मिल जाते हैं, जिन में बहुत अच्छी तरह से finishing दे गई है आपको, हर जगा आप देख सकते हैं, बाकी pride side में लगा होगा, बिछा करके कै इस तरह से आप देखिए कि बिछाने के बाद चदर की इस तरह की नज़र आ रही है, और एक बात मैं आपको इस चदर की बताऊं, एक तो quality मुझे अच्छी लगी और दूसरा, इसका जो size है बहुत जादा बड़ा है, जैसे अगर आपके पास कई वेरी मोटा बहुत जाद पड़ जाती है, उतनी छोटी नी, लेकिन मतलब ठोड़ा भी अंदर को गद्दे के नीचे वो नहीं आपाती है, और बच्चो का घर है, अगर गद्दे के नीचे shift हो जाती है, तो ऐसा होता है कि काफी time तक खराब नी होती, और इस वाली का चदर में मुझे वाली quality नज़ लगी है, और बकी price आप side में देखेगा, वैसे सारी ही चदर मुझे तो अच्छी लगी, लेकिन ये चदर मुझे उस हिली हाथ से ज्यादा अच्छी लगी, जिस मतलब जैसे मेरे घर में बच्चे हैं, तो आप ही बताईएगा कि आपको इन में से कौन सी चदर अच्छी ल गोल-गोल होते हैं, तो इस तरीके का ये पूरा आपका दिवान सेट है, और अगेन इसका price भी आपको side में आप देख सकते हैं, वहाँ से और color ये एकदम light जैसा color है, और देखने में बहुती प्यारा है, ये है इच्छाथे नंबर की चदर, हमारे आज की shopping की सबसे last चदर और देख सकते हैं आप बिछाने के बाद किस तरह से नजर आ रही है, अगेन ये भी आपको बिल्कुल full size मिल रही है, king size, queen size बैट पे आप इसे easily बिछा सकते हैं, और जैसा मैंने आपको बताया था, नीचे जो मैंने एक चदर बिछाए की काफी बड़े size की है, सेम वही वा बारी फिर ये बैट पे भी छाई हुई भी नजर आती है, तो इस तरह के product है, मकीर मेरा link के through आप जा करके और भी shopping कर सकते हैं, जो भी आप चाहें, kitchen items से लेकर के हर एक चीज़े आपको यहाँ पर बहुत ही reasonable price में मिल जाती हैं, तो बस फिर आज के vlog की में कर दी हूं, यही पे अंडिंग दे, है पि नेक्स ब्लोग में पत्तक लिए ने मिश्कार,